ओम शांति। तो इसी पर एक घटना ऐसी थी कि बाबा निरंकारी कैसे है, मैं उस पर आपको सुनाती हूँ कि हमारा जो छोटा भाई था, उसको बाबा ने गऊओं के ऊपर रखा था कि ग्वाला कैसे उसकी पालना करता है, तुम देखो गाय की। तो अपने मधुबन में एक गाय और आ गई। सबने उसका दिमाग ख़राब किया ग्वाले का कि देखो दादा के पास बहुत पैसा हो गया, एक गाय और आ गई है तो तुम कैसे पचास रुपया महीना पे सेवा करेगा, सौ रुपया बढ़ाओ, बोलो पचास और बढ़ा के दो। तो उसने बोला हमें पचास और बढ़ा के दो। दादा विश्व किशोर ने बहुत समझाया पर वो नहीं माना। दादा ने कहा पच्चीस ले लो, पर कहा नहीं मुझे लेना पूरे सौ रुपया है। और वो छोड़ के काम चला गया उस भाई को बता करके कि मैं जा रहा हूँ, अब कल से आऊँगा ही नहीं काम करने, क्योंकि उसको पता था इनके यहाँ कोई करने वाला है नहीं। तो बाबा ने उसको कहा बच्चों देखो ऐसा करो कि तुम गैयों को कैसे पाला जाता वो तो देख लिया है, और इसको पालना करने के लिए अब तुम जिम्मेदारी ले लो, कैसे उस गायों को भोजन देना है। बाबा ने बुलाया, कहा बच्चे कैसे दिया? तो उसने बोला बाबा जो गाय दूध देती है उसको मैंने पूरा उसको चूनी भूसी दिया, और जो कम देती उसको कम दिया, और जो बिल्कुल नहीं देती उसको सिर्फ भूसा दिया। बाबा ने समझाया नहीं बच्चे ऐसा नहीं करो, गाय अभी जो नहीं दूध दे रही वो भविष्य में देगी, इसलिए सबको बराबर का दाना देना है, सिर्फ भूसा नहीं देना है, ताकि वो मजबूत रहे, तंदुरुस्त होगी तो आगे वही दूध देगी। फिर उसने सबको बराबर खाना दिया। फिर बाबा ने पूछा बच्चे तुम दूध निकाल लोगे? अब वो चुप रहा, उसने कहा जी बाबा। तो दूध निकाल करके जितना ग्वाला निकाल पाता वो तो नहीं निकाल पाएगा, बहुत छोटा था, कैसे दूध ऐसे करके निकालेगा। तो सारी दूध उसने एक बाल्टी निकाली और ले करके आया, और जो चार बाल्टी दूध गायब हो गया, नहीं निकाल सका, उसको बाबा ने कुछ नहीं बोला। बाबा ने इतना उसको अप्रिशिएट किया, इतना उत्साहित किया कि कमाल है बच्चा, एक बाल्टी दूध लाया, मम्मा देखो एक बाल्टी दूध लाया। तो उसको इतनी हिम्मत बढ़ गई, इतना उमंग आ गया कि दूसरे दिन दो बाल्टी निकाला। और जब वो लेके चला तो रास्ता बहुत ख़राब था, आज जैसा सीमेंटेड नहीं था, शुद्ध नहीं था, तो नीचे ऊपर पत्थर लगे हुए थे, तो वो पत्थरों की ठोकर से गिर गया, तो दोनों बाल्टी नीचे गिर गई दूध से। जब वो खुद गिरा तो बाल्टियाँ भी बिखर गई, सारा दूध फैल गया। तो बहुत डर के मारे डरता हुआ बाबा के पास आया, बोला बाबा दोनों दूध बाल्टी का गिर गया। तो बाबा ने कहा, बच्चे बड़े बड़े जहाज़ गिर जाते हैं, तुम्हारा तो बाल्टी का दूध है, कोई बड़ी बात नहीं बाल्टी गिरी तो। तो बाबा ने उसको जो इतना बोला, फिर हिम्मत आई। तो ऐसे और आगे वो काम करता रहा। बाबा ने उसको बुलाया, कहा, बच्चे, गाय का गोबर क्या करते हो? क्या बाबा बाउंड्री के पीछे भेजता, भेज देता हूँ, फिर भी लोग ले जाते हैं अपने घर को, उससे लिपाई पोताई करते हैं। बाबा ने कहा, नहीं बच्चे, गोबर ना फेंको, उसका गोला बनाना है, उसको उससे सिगड़ी जलानी है, आग तैयार करनी है। कहा, बाबा मुझे तो आता नहीं गोला बनाने, उसका लड्डू कैसे बनेगा? बाबा ने कहा, तुम गोबर इकट्ठा करो और मैं आके सिखाऊंगा। तो देखो, निरहंकारी बाबा पहुँचे उस गौशाले में और गोबर का लड्डू बना रहे थे, बना बना के दे रहे थे, जिसको हम कहेंगे त्रिलोकीनाथ, सारी सृष्टि का रचयिता, अलौकिक पिता ब्रह्मा, भागीरथ। तो वो गोबर का लड्डू बना रहे और उसको हाथ में दे रहे हैं, जो छोटा भाई हमारा शिव बालक भाई, और वो डाल के सुखा रहा था और बाबा बना बना के लड्डू दे रहे थे। इतने में कोई वीआईपी आया, बोला कि हमको तो बाबा से मिलना है। उस भाई पहरे पे जो था उसने बड़ी सहजता से कह दिया कि बाबा तो गौशाले में है, और वो गौशाले में चला गया। और जब वहाँ पहुँचा तो बाबा के चरणों में अपना सिर रख दिया, दंडवत सीधा हो गया और कहने लगा, आप तो स्वयं भगवान हैं। उसको बाबा नहीं दिखाई दिए, उसे श्री कृष्ण दिखाई दिए, बाबा का तन तो दिखा ही नहीं। तो ये तो श्री कृष्ण है और ये गोबर का लड्डू नहीं दिखाई दिया। उसको दिखा कि बाबा अपने ग्वाल बालों के साथ बॉल खेल रहे हैं, गेंद मार रहे हैं। तो इस तरह से उसको साक्षात्कार हुआ। बाबा ने कहा कि देखो, कोई कार्य दे अभिमान तोड़ के बाबा की याद में किया जाए तो वो काम छोटा नहीं होता है, हर कार्य बड़ा होता है। मानसिक अवस्था बड़ी होनी चाहिए। इसी प्रकार से एक दिन बाबा ने उसको कहा, बच्चे दिन को तुम थोड़ा यहाँ देखना, पहरा देना। और बंदरों की टोली आई, पूरे बंदर सारे बगीचे का फल तोड़ के खा गए जहाँ बाबा की कुटिया है। उसने रोते रोते कहा, बाबा बंदर आए थे और फल तोड़ के खा गए। तो बाबा ने कहा, तुम क्यों परेशान होता है, क्या बंदर मार्केट से लेके खाएंगे फल?
तो वो पैसा से खरीद के नहीं खाएँगे, यहाँ ही खाएँगे। तो कभी भी बाबा ने किसी को कुछ बोला नहीं, क्योंकि प्यार का सागर बाबा। तो बाबा को कभी ऐसे क्रोध भी नहीं आया। एक बार उसने गिलास उससे टूट गया कांच का। बाबा ने कहा, बच्चू इधर आओ, गिलास कैसे टूटा? तो उसने कहा कि बाबा मैं अभी बताता हूँ। और जाके दूसरा गिलास उठा के लाया और ऐसे ऊपर से गिरा के दिखाया कि बाबा ऐसे टूटा है। तो देखो बाबा इतना निरहंकारी, इतना निर्विकारी कि ज़रा भी बाबा को जोश भी नहीं आया कि ये क्या कर रहा है, एक तो तोड़ा दूसरा तोड़ के दिखा रहा है। बहुत बाबा ने प्यार से कहता, देखो ये बच्चा प्रैक्टिकल है और ये करके दिखाने वाला है, ये थ्योरी में नहीं है। तो उससे भी बाबा ने गुण उठाया और उसको भी इतना बल दिया और आज वो सचमुच का प्रैक्टिकल में बाबा का वरदान उसको लग गया। तो इस तरह से बाबा के कई बातें हैं जो सुनने की, सुनाने की हैं कि कैसे बाबा निराकारी, निरहंकारी, निर्विकारी। तो बाबा को कोई भी कार्य करने का अहंकार नहीं, बड़े छोटे बाबा के लिए सब समान होते थे, गरीब अमीर सब बाबा के लिए बराबर होते थे। तो कभी भी बाबा को मैंने नहीं देखा कि बाबा को कभी ऐसा भान भी आया होगा। और बाबा खेलते थे क्रिकेट भी बच्चों के साथ, बैडमिंटन खेलते थे, क्रिकेट में बैडमिंटन खेलते थे। तो बाबा बच्चों को ही जिताने की कोशिश करते थे, लेकिन फिर भी बाबा अकेला होता था और बच्चे एक तरफ ज़्यादा होते थे, फिर भी बाबा की ही जीत होती थी। इतनी खेल में बाबा को कोई भी पीछे नहीं कर पाता था। तो इसी प्रकार से बाबा बच्चों के साथ खेलते भी थे, बाबा को बच्चों को बहलाते भी थे, बच्चों के लिए सब कुछ करते थे। तो मैंने देखा कि बाबा कैसे निराकारी रूप में आत्मिक स्थिति में स्थित हो करके और सारा कार्य करते थे, फरिश्ता रूप बन करके। तो निराकारी, निर्विकारी, निरहंकारी, और यही बाबा के अंतिम महावाक्य भी रहे कि बच्चों को भी ऐसा ही बनना है। तो वो जो मैंने बाबा से सीखा, अपने जीवन में परिवर्तन लाया, वो पूरे लाइफ के लिए परिवर्तन हो गया। ओम शांति।